साथियों स्वागत है आप सभी का एक बार फिर से मेरे चैनल पर। तो अब हम यहाँ पे कुछ और क्वेश्चंस की प्रैक्टिस करेंगे जहाँ पे हम बहुत सारे क्वेश्चंस को तैयार कर रहे हैं। उसी के क्रम में जैसा कि आपको थोड़ा सा मैं पीछे ले जाना चाहूँ, जहाँ पे अगर आपको याद होगा कि हमने लिपिड चैप्टर को स्टार्ट किया था, तो लिपिड के रिगार्डिंग हमने चार पाँच लेक्चर अपलोड किए हुए थे और काफ़ी चीज़ें हमने वहाँ पे कवर कर ली थी। तो वहाँ से एक क्वेश्चन जो कि आपका ड्राइव हुआ है, जो कि आपका सी एस I R का क्वेश्चन है, तो यहाँ पे हम कुछ और चीज़ों को यहाँ पे देखेंगे बहुत ही शॉर्ट में, ठीक है, जहां से आपका मान के चलिए कि आपका डीबीटी भी क्वेश्चन पूछता है और आईसीएमआर भी क्वेश्चन पूछता है, तो ये पार्ट बहुत इंपॉर्टेंट है। तो हालांकि ये क्वेश्चन जो है ये आपका सीएसआईआर का है, देख लीजिएगा, ये शायद आपका 2018 का होगा। अब बाकी ये किस ये मतलब किस सेशन का है, मतलब दिसंबर का है, जुलाई का है, वो आप रेक्टिफाई कर लीजिएगा। तो यहाँ पे जो बहुत ही आसान क्वेश्चन है, जो कि चार नंबर में क्वेश्चन आपसे पूछा गया था, तो कभी-कभी जैसा कि मैं आपको बोलता हूँ कि सीएसआईआर के पेपर में आपको कुछ चीज़ों को क्या करना है कि आपको अच्छे-अच्छे क्वेश्चंस को आपको सेलेक्ट करना है, और इवन ये चीज़ आपका डीबीटी पर भी लागू होता है, ठीक है, और ऐसे क्वेश्चंस आपको दिए जाते हैं तो आप बहुत ही आसानी के साथ कर सकते हैं। तो हालांकि यहाँ पे आपको मैचिंग मिलाना था, मतलब ये पर्टिकुलर एंजाइम्स दिए गए हैं, उनके क्या-क्या रोल हैं, ठीक है। तो अगर आप लाइपेस को देखेंगे, जैसा कि हमने लिपिड की बायोसिंथेसिस भी आपको पढ़ा रखी है, तो ये सारी चीज़ें जो बच्चे फॉलो करते हैं उनके लिए तो बहुत ही आसान क्वेश्चन है। और इवन अगर आप लिपिड के बारे में या लाइपेस के बारे में थोड़ा भी अगर आप जानते हैं तो ऑप्शंस को मैच कर लेंगे। जैसा कि यहाँ पे अगर आप इसको सही तरीके से अगर आप इसको देखें तो लिपेस लाइपेस जो होता है वो hydrolysis of the triacyl glycerol करता है, यही तो करता था, फैट के डाइजेशन के लिए होता था। तो यानी कि अगर आप इसके करेक्ट ऑप्शंस को मिलाएंगे तो अगर आप एक थर्ड को मिलाएंगे तो ये आपको एक ही ऑप्शंस में देखने को मिलेगा, जो कि इसका आंसर बन जाएगा, राइट। लेकिन रिमेनिंग ऑप्शंस क्या कहते हैं, हो सकता है कि ऐसे ही कोई क्वेश्चन डराइव करके आपको सेक्शन बी में दे दिया जाए, और इसके बारे में हमने चर्चा भी किया है, जो कि आपके Flippase, Floppase होते हैं और स्क्रैम्बलेज होते हैं। तो चूंकि जैसा कि अब इन चीज़ों को हम समझ लेते हैं, तो जैसा कि मैं आपको बहुत ही बेसिक में समझाना चाहूँ, जैसा कि हमने लिपिड के बाइलेयर को पढ़ा, बाइलेयर को जब हमने बताया तो हमने ये भी बताया कुछ लिपिड के मॉलिक्यूल जो होते हैं वो आपके एक्स्ट्रा सेलुलर फेज में होते हैं, कुछ आपके इंट्रा में होते हैं, जिससे क्या होती है लिपिड की एसिमेट्री मेंटेन रहती है, मतलब ये पूरे तरीके से क्या कह सकते हैं आप, एक बैलेंस स्टेज में रहता है, ठीक है। और इसी में ही हमने इस बात की भी चर्चा की थी कि जो आपका फॉस्फेटिडिल सीरीन होता है वो आपका अंदर की तरफ रहता है, लेकिन जब ये आउटर सरफेस में आता है तो हम इसको एनेक्सिन के साथ मेजर करके हम क्या करते हैं, हम एपोप्टोसिस को बता सकते हैं। याद आया ये सारी बातें? उसी तरीके से अब चूंकि ये सारी चीजें जो मेंटेन है तो इसके लिए कौन ऐसा व्यक्ति है जो जिम्मेदार है, तो कुछ एंजाइम्स होते हैं जो इनकी कंसंट्रेशन को मेंटेन रखते हैं। उसमें आपके ये तीन एंजाइम्स आते हैं जो कि आपके फ्लिपेज होते हैं, फ्लोपेज होते हैं और स्क्रैम्बलेज होते हैं। तो इसके एक्सप्लेनेशंस को हम एक बार देख लेते हैं, जैसा कि मैंने यहाँ पे लगाया हुआ है। फ्लिपेज जो होता है वो translocation of the amino phospholipid, जो कि आपके इथेनोलामाइन एंड फॉस्फेटिडिल सीरीन, ये दो आपके आपके ये दो आपके लिपिड के मॉलिक्यूल होते हैं जो कि आपके इनर सरफेस पे रहते हैं। चूंकि रहते तो ये इनर सरफेस पे पाए जाते हैं, लेकिन ये कहीं से तो लाए गए होंगे ना, तो इनको आउटर से इनर की तरफ लाने के लिए जो जिम्मेदारी होती है वो आपका फ्लिपेज होता है, ठीक है। तो फ्लिपेज को अगर हम बताएं तो जैसा कि यहाँ पे लिखा है फ्रॉम the extra cellular, ये याद रखिएगा, from the extracellular to the cytosolic leaflet of the plasma membrane contributing the asymmetry distribution of the phospholipid, मतलब कि आपका एसिमेट्री मेम्ब्रेन में मेंटेन रहता है। इसी तरीके से phosphatidyl ethanolamine and phosphatidyl serine primarily in the cytosolic leaflet पे होते हैं, इसको याद रखिएगा, मतलब अंदर की साइड में होते हैं। और स्फिंगोलिपिड और फॉस्फेटिडिल कोलिन जो होते हैं ये आउटर लीफलेट पे होते हैं, जो कि मैंने आपको रटवाया था जब हमने लिपिड के चैप्टर को किया था। Keeping phosphatidyl serine out of the extracellular leaflet is important होता है, it exposure on the outer surface trigger apoptosis. तो अगर ये आउटर सरफेस में जाता है तो वो एपोप्टोसिस को बताता है, जो हमने अभी जस्ट अगर अभी पिछला लेक्चर अभी अपलोड हो जाएगा जहां पे हमने इसके बारे में जिक्र किया है, ठीक है। And engulfment by macrophage that carry phosphatidyl serine receptor. तो मैक्रोफाज के पास क्या होते हैं, ये उनके रिसेप्टर होते हैं, तो ये एक तरीके के एपोप्टोसिस की तरफ ले जाता है, ठीक है। Flippase also acts in the endoplasmic reticulum पर भी काम करता है, जो कि where they move newly synthesize phospholipid from their site of synthesis in the cytosolic leaflet to the luminal leaflet. तो कुल मिला के जो भी चीजें आपका एक जगह से दूसरे लेयर पे ट्रांसफर होना होता है उसमें मैक्सिमम काम जो होता है वो आपका फ्लिपेज करता है। लेकिन फ्लिपेज जो होता है याद रखिएगा कि कोई भी काम आपका, जैसे समझ रहे हैं ना कि अगर ये इतना काम कर रहा है तो ये कुछ तो इसको अपना रिवार्ड चाहिए, समझ रहे हैं, रिवार्ड चाहिए या कोई आसानी से काम नहीं करता है, उसके लिए आपको कोई ना कोई मूल्य चुकाना पड़ता है या कोई ना कोई आपको उसको प्राइस देनी होती है। तो यहाँ पे जो होता है वो फ्लिपेज जो होता है वो एक एटीपी कंज्यूम करता है पर मॉलिक्यूल ऑफ फॉस्फोलिपिड को ट्रांसलोकेट करने में, and they are structurally and functionally related to the P type ATPase. तो जैसा कि आपने एक्टिव ट्रांसपोर्ट जब आप पढ़ते हैं तो आपने पी टाइप, एफ टाइप इस तरीके के ट्रांसपोर्टर्स आपने देखे होंगे, ठीक है, या आप पढ़ते हैं या मैं आपको आगे पढ़ा दूंगा, जिसमें अगर आपको कॉमनली अगर मैं आपको बताऊं जहां पे आप एटीपी सिंथेसिस पढ़ते हैं तो वो भी आपका एक ट्रांसलोकेटर ही होता है, राइट। तो कुल मिला के जो आपको याद रखनी है, फ्लिपेज जो होते हैं ये बहुत सारे काम करते हैं। तो कुल मिला के ये क्या करेंगे, ये आपके आउटर से कोई चीज को इनर लाना है तो ये काम आपका फ्लिपेज करेगा, और इनर से आउटर ले जाना है तो इसका जस्ट अपोजिट एक एंजाइम होता है जिसको हम फ्लोपेज बोलते हैं। तो ये आपका एक अलग, two other type of lipid translocating activity are known but less well characterised, जो कि आपके फ्लोपेज होते हैं, जो कि plasma membrane phospholipid from cytosol से एक्स्ट्रा सेलुलर की तरफ लेकर जाएगा, like flippase are ATP dependent. तो ये भी आपका क्या करता है, एटीपी डिपेंडेंट होता है। और इसको याद रखने के लिए चूंकि इन दोनों की स्पेलिंग में डबल पी है, ठीक है, तो यानी कि ये क्या कर रहे हैं, ये डबल पी का मतलब एटीपी को ये क्या कर रहे हैं, कंज्यूम कर रहे हैं। मतलब इस तरीके से आप इसको थोड़ा सा अ, समझ लीजिए। और बाकी फ्लोपेज जब आप ट्रांसपोर्टर्स पढ़ते हैं तो वहां पे हम एबीसी ट्रांसपोर्टर पढ़ेंगे, जो कि ड्रग डिस्कवरी में बहुत इंपॉर्टेंट होते हैं। ड्रग रेजिस्टेंस का जब खेल आता है, ठीक है, तो वहां पर होते हैं। तो फ्लोपेज जो होते हैं वो एबीसी ट्रांसपोर्टर फैमिली में बहुत अच्छी इनकी भूमिका है, जहां पे वो काम करते हैं। इसके अलावा आपका तीसरा जो होता है वो आपका स्क्रैम्बलेज होता है। ये क्या करते हैं, protein that move any membrane phospholipid across the bilayer down its concentration gradient. ये बहुत इंपॉर्टेंट है, मतलब ये किसी भी तरफ ले जा सकते हैं। स्क्रैम्बलेज जो होते हैं, मतलब सरल भाषा में ये अंदर से बाहर भी ले जा सकते हैं, बाहर से अंदर। कैसे ले जाएंगे, डाउन their concentration. मान लीजिए कि यहाँ पे कंसंट्रेशन ज्यादा है और यहाँ पे कंसंट्रेशन कम है, तो ये अंदर की तरफ लेकर आएंगे। अगर यहाँ ज्यादा है यहाँ कम है तो ये बाहर की तरफ लेकर जाएंगे, ठीक है। तो यहाँ पे आप देख लीजिए, from the leaflet where it has a higher concentration to the leaflet where it has a lower concentration. Their activity is not dependent on ATP. तो ये याद रखिएगा, स्क्रैम्बलेज जो होते हैं वो एटीपी को यूज नहीं करते हैं, ठीक है। अगर आप डाउन their concentration पे जा रहे हैं तो सपोज that अगर जो भी काम आपका अगेंस्ट the concentration में आपकी एटीपी खर्च होगी ना, डाउन में, तो अगर आप नॉर्मल, नॉर्मल अगर आपने डिफ्यूजन, ऑस्मोसिस ये सारी चीजें जब आप पढ़ते हैं तो वहां पे कहाँ एटीपी खर्च होती है, तो आप इसको वहां से कोरिलेट कर सकते हैं। Scramblase activity lead to the control randomization of the head group composition of the two faces of the bilayer. The activity rise sharply in the increase in the cytosolic calcium. तो ये याद रखिएगा, स्क्रैम्बलेज जो होता है वो कैल्शियम डिपेंडेंट होता है, कैल्शियम के कंसंट्रेशन पे डिपेंड करता है। बाकी ये आपका सेल इंजरी या एपोप्टोसिस के समय एक्टिव हो जाता है। Exposure of the phosphatidyl serine of the outer surface, तो इस तरीके से है। बाकी फॉस्फेटिडिल सेरीन का रिलेशन मैक्रोफाज से भी है, इसको भी बहुत ही अच्छे तरीके से याद रखिएगा, घुमा के एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। Finally, a group of protein that act primarily to move phosphatidyl inositol lipids across lipid bilayer, the phosphatidyl inositol transfer protein are believed to have important role in the lipid signaling. तो ये जैसा कि हमने PIP2 वगैरह को आपको पढ़ा रखा है, तो बस वही बात को ये बता रहे हैं कि जो आइनोसाइटॉल के मॉलिक्यूल होते हैं वो सेल सिग्नलिंग में बहुत अच्छा रोल प्ले करते हैं, ठीक है। तो बस यही क्वेश्चन यहाँ पे डराइव किया गया है। अब आप इसको मिला लीजिए। तो जैसा कि स्क्रैम्बलेज को अगर आपको मिलाना होगा तो यहाँ पे जब आप देखेंगे तो यहाँ पे देख लीजिए, यहाँ पे डाउन their concentration आपको दिया है, तो ये स्टेटमेंट को आप नोट डाउन कर लीजिएगा, एग्जाम में आपसे पूछा जा सकता है। Catalyze the movement of any membrane phospholipid across the bilayer down its concentration gradient. तो स्क्रैम्बलेज जो होगा वो डाउन their concentration लेकर जाएगा। फ्लिपेज जो है वो क्या करता है, एटीपी डिपेंडेंट करेगा। फ्लिपेज और फ्लोपेज दोनों करते हैं, इस स्टेटमेंट याद रखिएगा। ट्रांसलोकेशन ऑफ अमाइनो फास्फोलिपिड, अगर आप यहाँ पे नोट डाउन करेंगे ना तो ये बुक की जो लाइन है ना, ये देखिए फ्लिपेज अमाइनो फास्फोलिपिड, यही लाइन को यहाँ पे चेपा हुआ है। तो ये जो लाइन है, जैसा कि आपको ब्रूस अल्बर्ट की बुक से मैंने आपको पढ़ाया था, तो क्वेश्चंस कहाँ से डराइव होते हैं, तो चूंकि मैंने आपको बार-बार बोला है अगर आपको बायोमेम्ब्रेन ट्रांसपोर्ट पढ़ना होगा तो आप ब्रूस अल्बर्ट और लेलिंजर ये दो बुक से करके जाइएगा, मोर देन सफिशियंट रहेगा। और यही की लाइन को इन्होंने उठाया हुआ है, ठीक है, उसी लाइन को यहाँ पे इन्होंने साफ-साफ लिख दिया है, अमाइनो लिपिड जैसे आपके इथेनोलामाइन एंड फॉस्फेटिडिल सीरीन के लिए जो होगा वो आपका फ्लिपेज होगा, और फ्लोपेज जो होता है translocation of plasma membrane from cytosolic to extracellular. तो यानी कि ये बहुत ही शॉर्ट में हमने एक पार्ट को कवर किया है जो कि एग्जाम में आपसे क्वेश्चंस पूछे जाते हैं, ठीक है। जो कुछ बातें जो आपको और ध्यान रखनी है, फ्लोपेज आपको याद रखना है कि एबीसी ट्रांसपोर्टर में काम आता है, ठीक है। और फ्लिपेज जो होता है ये आपका पी टाइप वाले ट्रांसपोर्टर के तरीके काम करते हैं, और स्क्रैम्बलेज जो होता है वो कैल्शियम डिपेंडेंट होता है। तो ये कुछ इंपॉर्टेंट चीज़ें हैं जिसको आप नोट डाउन करेंगे। तो कुल मिला के हम साइमल्टेनियसली बहुत सारे चीज़ों को आपको कवर करा रहे हैं, ठीक है। और ये सारे लेक्चर्स आप देखते रहिए, क्योंकि मुझे पता है कि अभी मैं आपको, जैसा कि मैं आपको अभी रिसेंट में मैंने आपको टेक्निक्स के वीडियो अपलोड हो रहे थे ना, तो अगर आपको ये अचानक से वीडियो मिला होगा तो आपका सब बाउंस हो गया होगा, ठीक है। तो ये सब चीज़ें नहीं करनी है, क्योंकि मैं जानबूझ के ऐसा करता हूँ कि बीच-बीच में आपको बाकी चीज़ें भी रिवाइज कराई जाए, क्योंकि एग्जाम में जब आप बैठेंगे तो आपको एक मिक्सचर देखने को मिलेगा। वहाँ पे ऐसा नहीं होगा कि भैया टूल्स टेक्निक के हम 50 क्वेश्चन आपसे पूछेंगे, वहाँ पे एक क्वेश्चन टूल्स टेक्निक का आएगा, तो दूसरा जेनेटिक्स का आएगा, तीसरा इम्यूनो का आएगा, फिर इम्यूनो का आएगा, फिर इम्यूनो का आएगा, फिर अचानक से सेल सिग्नलिंग का आ जाएगा। तो आपको सारी चीज़ों को बैलेंस करके रिकॉल करके चलना होगा, ठीक है। तो आशा है कि ये सारी चीज़ें अब आपको समझ में आ गई होगी। बाकी अगर कोई चीज़ें नहीं समझ में आती है तो आप कमेंट सेक्शन में बताइएगा, और बहुत अच्छे से प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर दीजिए। बाकी ये सारी चीज़ें, ये सारा एफर्ट अगर आपको अच्छा लगा हो तो इस चैनल को लाइक कीजिएगा, शेयर कीजिएगा। बाकी मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में नेक्स्ट इन्फॉर्मेशन के साथ।